Hello friends, welcome to my YouTube channel the pet vision. This is Sahil Malik, your host and your vet. तो गाइस आज की जो वीडियो होने वाली है वो बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, because guys आज की वीडियो के अंदर हम आपको न्यू पपी जो होता है, जो new born puppy होता है, उसकी कैसी कुछ केयर करें, कुछ पॉइंट्स के बारे में आज हम चर्चा करेंगे। तो गाइस करते हैं हम वीडियो को स्टार्ट। तो गाइस हमारे पास दो सिचुएशन आती है कि अगर मदर अवेलेबल है और अगर मदर अवेलेबल नहीं है। तो अगर गाइस मदर अवेलेबल है तब आपको 35 से 40 डेज तक मदर मिल्क ही अपने डॉग को देना है, because वही क्या होता है, कोलेस्ट्रम होता है, उसके अंदर काफ़ी ज़्यादा एंटीबॉडीज़ पाई जाती है जो डॉग की हेल्थ के लिए बहुत ही ज़्यादा सफिशिएंट होती है। लेकिन गाइस कई बार सिचुएशन ऐसी आ जाती है कि आपको अगर डॉग को परचेज करना पड़ गया है जब वो 15 दिन का हो या 20 डेज का हो, और अगर मदर अवेलेबल नहीं है तब आप उसको क्या फीड दे। तो गाइस जैसा कि आपको स्क्रीन पे दिख रहा होगा, ये नेस्टोजन के नाम से एक आता है प्रोडक्ट। ये एक पाउडर फॉर्म में होता है, बहुत ही अच्छा एक प्रोडक्ट है जिसके अंदर सभी न्यूट्रिएंट्स अवेलेबल होते हैं जो एक एज ए नॉर्मल एक मिल्क के अंदर होते हैं, जो एक मदर मिल्क की तरह काम करता है और काफ़ी ज़्यादा ये डाइजेस्टेबल भी है, यानी डाइजेस्ट भी हो जाता है। आपको कोई भी टेंशन लेने वाली बात नहीं है, आप इसे दे सकते हैं। अब गाइस आप माइंड में सोच रहे होगे कि मैं अपने पपीज़ को ये दूं कैसे। देखिए गाइस जैसा कि आपको स्क्रीन पे दिख रहा है, एक जो बोतल आती है प्लास्टिक की बोतल, यानी जो ह्यूमन बींग्स के बेबीज़ के अंदर भी यूज़ की जाती है, जिसे हम नॉर्मल निप्पल भी बोल देते हैं, तो ये एक मार्केट में अवेलेबल होती है, थर्टी से थर्टी फाइव के रुपीज़ के आसपास आपको मिल जाएगी। आपको गाइस इसमें क्या करना है, आपको बॉइल्ड वाटर लेना है गाइस थोड़ा सा, यानी 60% आपको उसके अंदर पाउडर डालना है और 40% आपको उसमें बॉइल्ड वाटर रखना है। यानी ऐसा लगे कि उसमें से थोड़ी सी स्मेल भी आए, यानी स्मेल का मतलब उसके अंदर से थोड़ी जो मिल्क के अंदर से जो एक नॉर्मल एक जो ऑर्डर रहता है वो ऑर्डर आना चाहिए, यानी ऑर्डरलेस नहीं होना चाहिए। आपके पपी को वो टेस्टी लगना चाहिए वो, ताकि वो ज़्यादा से ज़्यादा उसे इंजेस्ट करे और काफ़ी ज़्यादा अट्रैक्टिव रहे उसके लिए कि अब मुझे मिल्क मिलने वाला है, और वो बहुत ही ज़्यादा अटेंटिवली उसे पी ले। अब गाइस क्या होता है इसके अंदर, इसके अंदर नेस्टोजन के अंदर सभी के सभी न्यूट्रिएंट्स अवेलेबल होते हैं जो आपके डॉग के बहुत ही ज़्यादा यूजफुल होते हैं उसकी ग्रोथ के लिए। अब आप माइंड में सोच रहे होगे कि मैं अपने डॉग को कितनी बार दूं, यानी अगर मेरे पास 15 से 20 दिन का पपी है उसको दिन में मैं कितनी बार पिलाऊंगी। आप गाइस इसे 5 से 6 बार अपने डॉग को दे सकते हैं बेझिझक, कोई भी टेंशन वाली बात नहीं है। अच्छे से अच्छा वो डाइजेस्ट भी होगा, आपका जो डॉग है यूरिनेशन भी करेगा और साथ में फिशेज भी इजीली रिमूव हो जाएंगी। तो गाइस ये कुछ था हमारा जो बेसिक पॉइंट सबसे पहले। अब गाइस आपको सेकंड पॉइंट ध्यान रखना है, अपने जो डॉग को वार्मथ प्लेस पे रखना है, यानी ऐसा प्लेस हो जहां पे थोड़ी हीट हो, यानी उसको थोड़ा सा भी अगर टेम्परेचर में चेंज आ गया है तब आपका डॉग ज़रूर बीमार होगा। और कई बार तो चेंज ऐसा भी आ जाता है कि पपीज की डेथ भी हो जाती है, बहुत ज़्यादा सीरियस कंडीशन हो जाती है। अब गाइस थर्ड पॉइंट आपको ये ध्यान देना है, आपको अवॉइड बाथिंग, यानी आपको नहलाना बिल्कुल ही नहीं है। लेकिन गाइस आप सोचोगे अगर मैं 30 से 35 दिन तक अपने पपी को नहीं वॉश कर रहा हूँ नहीं साफ कर रहा हूँ तो उसमें से स्मेल आने लग जाती है। तो गाइस इसका एक सॉल्यूशन ये है कि आपको एक सॉफ्ट टॉवल लेना है। सॉफ्ट टॉवल से आपको बॉइल्ड वाटर के अंदर उसे दबाना है, यानी उसे अच्छे से भिगो लेना है और अच्छे से उसे निचोड़ के अपने डॉग की क्लीनिंग करनी है, यानी उसे अच्छा एक वेल मेंटेन करना है। देखिए गाइस, जैसा कि आपकी जो मदर ने, यानी जो डॉग की जो मदर है उसने बर्थ दिया है, तो नए पपीज़ होते हैं उसको आप क्लीन जगह पे रखोगे। क्लीन जगह पे आपको इसलिए रखना है कि वहाँ पे कोई भी बैक्टीरिया वगैरह ना हो जो उनको इन्फेक्ट करे, बिकॉज वो बहुत ही ज़्यादा सेंसिटिव होते हैं। आपको एक, एक बेस्ट एक विनिंग जो प्लेस होता है आपको वहाँ पे रखना है, उसे एक बेडिंग अच्छी प्रोवाइड करनी है, यानी काफ़ी ज़्यादा अच्छी बेडिंग होनी चाहिए। अब गाइस क्या होता है, हमें चेक करनी है उसकी आइज़। जैसे ही हमारा जो डॉग का जो पपीज़ है वो अगर थोड़ा सा साइज़ में इंक्रीज़ करना स्टार्ट हो जाता है, एज बढ़ने लग जाती है, तो 10 से 14 दिन के बीच में लगभग उसकी आइज़ जो है अच्छे से ओपन हो जाती है। आपको ये डायग्नोज करना है कि उसकी आइज़ में कुछ इफेक्ट तो नहीं है, लाइक कैटरेक्ट जैसा कुछ ऐसी कोई कंडीशन तो नहीं आ रही है। अगर ऐसा कुछ आ रहा है तो आपको इमीडिएटली अपने वेट से ज़रूर कंसल्ट कर लेना है, वो अच्छे से आपको गाइड कर देंगे। अब गाइज आपको क्या करना है, हियरिंग जो कैनाल्स होती हैं, आपके जो डॉग की जो ईयर की जो कैनाल होती है वो ओपन होनी स्टार्ट हो जाती है। वो लगभग 5 से 8 दिन के अंदर अंदर वो ओपन होनी स्टार्ट हो जाती है। आपको अच्छे से चेक करना है कि उसे सुनाई अच्छे से दे रहा है या नहीं दे रहा। ये पॉइंट भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है बिकॉज गाइस कई बार ऐसी सिचुएशन आ जाती है, कई लोग हमसे क्वेश्चन पूछते हैं कि हमारे जो डॉग को ना कुछ सुनाई नहीं दे रहा, तो ये काफ़ी ज़्यादा सीरियस सिचुएशन है। अब गाइस आप माइंड में सोच रहे होगे कि मैं अपने पप्पी को वो जो स्टार्टर फीड होता है वो कब दूँ। देखिए गाइस, जब आपके जो डॉग की फर्स्ट वैक्सीनेशन जब हो जाती है, लाइक 40 या 45 डेज पे जब भी आप करवाते हो या जब Deworming आप करवाते हो, उसके बाद ही आपको स्टार्टर फूड देना है। तब तक आप अपने डॉग को दूध पे रखिए, यानी इस नेस्टोजन पे रखिए। अगर गाइस आप कुछ देना भी चाहते हैं तब आप, जैसे कि आपको स्क्रीन पे एक cerelac दिख रहा होगा, जो एक वीट का जो फ्लेवर है, आप वीट का भी दे सकते हैं और आप एप्पल का भी दे सकते हैं अपने डॉग को, दोनों ही अच्छे होते हैं, उनका अच्छा रिजल्ट होता है। आप उसे खाने में ये दे सकते हैं। अब इसको भी देने की यही विधि होती है, आपको बॉइल्ड वाटर लेना है, 60% cerelac लेना है और 40% आपको पानी की मात्रा रखनी है। और गाइज अच्छे से आप उसे दे सकते हैं, अच्छे से वो खाएगा, चाव से खाएगा। अब गाइज मिल्क के साथ ही आपको cerelac देना है, ठीक है, मिल्क भी देना है और cerelac भी देना है ग्रोथ अच्छी के लिए। अब गाइज आपको क्या करना है, जैसे ही आपके पपीज हुआ है तो उसकी थोड़ी सी एज होनी स्टार्ट हो जाती है, तो वो टिथ डेवलपमेंट होनी स्टार्ट हो जाती है। आपको दांतों के लिए कुछ भी नहीं यहाँ पे देना है, मैं आपको कुछ भी अवॉइड नहीं कर, कुछ भी सजेस्ट नहीं करूंगा, बिकॉज गाइज जो टिथ होते हैं जो आते हैं वो बहुत ज़्यादा सेंसिटिव होते हैं। अगर उसने कुछ हार्ड चीज़ खा ली है तो वहाँ पे ब्लीडिंग होने के चांसेस भी बहुत ही ज़्यादा बढ़ जाते हैं। अब गाइज आपको पॉइंट याद रखना है कि Dehydration से आप अपने डॉग को प्रिवेंट करोगे, यानी आपको अपने डॉग के चारों तरफ पानी की अवेलेबिलिटी रखनी है और पानी भी गाइज क्लीन होना चाहिए, बहुत ही ज़्यादा साफ सुथरा होना चाहिए, हाइजीनिक एक वेल कंडीशन मेंटेन करनी है बिकॉज बहुत ही ज़्यादा सेंसिटिव बॉडी होती है। और गाइज आप जो मिनरल जो वाटर होते हैं यानी जो बिस्लेरी वगैरह आते हैं वो भी दे सकते हैं, बट आपको बॉयल करके उसे देना है, बॉइल्ड वाटर आपको उसके अंदर रखना है।
अब गाइस आपको अपने डॉग की बॉडी को वार्मथ रखना है। वार्मथ रखने के लिए आप क्या करेंगे, देखिए या तो आपके पास कोई लैंप हो, लैंप अवेलेबल हो तो आप लैंप उसकी पोजीशन पे रखिए, यानी जहाँ पे उसका नॉर्मल एक जो प्लेस है आपको उस सिचुएशन में रखना है। और गाइस उस आपको साथ में ही ध्यान में रखना है कि टेम्परेचर अप डाउन ना हो, यानी टेम्परेचर एक नॉर्मल मेंटेन रहे, अप डाउन टेम्परेचर नहीं होना चाहिए। और गाइस अब बात करता हूं मैं फीडिंग के बारे में। फीडिंग गाइस जैसा कि आपने अपने डॉगी की वैक्सीनेशन करवा ली, Deworming करवा ली, और उसके बाद ही आप अपने डॉग को स्टार्टर फीड दें, यानी स्टार्टर फीड जो पेडिग्री आते हैं, पेडिग्री प्रो के स्टार्टर आते हैं, बहुत अच्छे से खाएगा और बहुत ही ज़्यादा अच्छे होते हैं बॉडी की ग्रोथ के लिए। स्टार्टिंग में क्या होता है गाइज, लूज मोशन के चांसेस बढ़ जाते हैं बिकॉज आप एकदम सडनली चेंज करते हो, उसे दूसरे फूड पे लेके आते हो, तो आपको ऐसा नहीं करना है, धीरे धीरे आपको लेवल मेंटेन करके रखना है और उसको अपने डॉग को फूड पे लेके आना है। अब गाइस कुछ पॉइंट्स हैं ऐसे जो ये बेसिक पॉइंट्स मैंने आपको बता दिए हैं, लेकिन कुछ ऐसी सिचुएशन आ जाती है जिसकी वजह से आपका जो डॉग है बीमार पड़ जाता है, तो वो कुछ एक्सटर्नल ऐसी कंडीशन आती है कि किसी दूसरे डॉग से कुछ इन्फेक्टेड चीज़ आ गई हो, तो वो आपको ध्यान रखना है। और आपको ऐसी सिचुएशन बनती दिखे तब आपको इमीडिएटली अपने वेट से ज़रूर कंसल्ट कर लेना है और अपने पपी की जान को बचा लेना है। तो गाइज मैं आशा करता हूँ आज की जो वीडियो मैंने बनाई है आपके लिए सफिशिएंट होगी और बहुत ही ज़्यादा आपके लिए यूजफुल भी होगी रही होगी। और गाइज अगर आपको थोड़ी सी भी वीडियो अच्छी लगी है तो चैनल को ज़रूर ज़रूर सब्सक्राइब करना और गाइज लाइक करना मत भूले और शेयर ज़रूर करें ताकि आपके सभी फ्रेंड सर्कल में पहुंचे हमारी वीडियो और उन्हें भी देख के कुछ ना कुछ नॉलेज हो और वो डॉग्स के लिए जो जितने भी जो डॉग्स लवर हैं उनकी हेल्प कर सके। तो guys thank you so much for watching this and please do like, subscribe and comment. Thank you so much. जय हिंद, जय भारत।